आज हम हरे मटर से बहुत टेस्टी नाश्ता बनाएँगे। नाश्ता चटपटा और क्रिस्पी बनता है। ये बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी को बहुत पसंद आता है। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। मटर का चटपटा नाश्ता बनाने के लिए हम जार में एक कप मटर लेंगे और इसे दरदरा सा पीस लेंगे। देखिए, मैंने मटर को पीस कर तैयार कर लिया है। हमने मटर को यहाँ पर थोड़ा मोटा पीसा है। अब हम पैन में वन टेबलस्पून के करीब ऑयल लेंगे और इसमें आधा चम्मच जीरा और आधा चम्मच बारीक कट किया हुआ अदरक डालकर इन्हें कुछ सेकंड के लिए भुन लेंगे। जीरा और अदरक के भुन जाने के बाद इसमें एक बारीक कट किया हुआ प्याज और एक कट की हुई हरी मिर्च डालेंगे। अब हमें इन्हें प्याज के अच्छे से सॉफ्ट होने तक भुनना है। देखिए, अब प्याज अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। अब हम इसमें पिसा हुआ मटर डालेंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और साथ ही इसमें सूखे मसाले भी डाल देंगे। एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच नमक डालेंगे। अब इन मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे और मटर को चार से पाँच मिनट के लिए भुन लेंगे। देखिए, मटर को भुनते हुए हमें पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें एक चम्मच नींबू का रस डालेंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और साथ ही इसमें काफ़ी सारा बारीक कट किया हुआ हरा धनिया भी डाल देंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और फिलिंग बनकर तैयार है। अब हम इसे थोड़ा ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब मैंने यहाँ पर दो बड़े साइज़ के उबले हुए आलू लिए हैं। हम इन्हें अच्छे से कद्दूकस कर लेंगे ताकि इनमें कोई भी गुठली ना रहे। देखिए, मैंने आलू को अच्छे से कद्दूकस कर लिया है। अब हम इसमें टू टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर और थोड़ा नमक डालेंगे और इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए, मैंने कॉर्नफ्लोर और आलू को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें आधा कप ब्रेड क्रम डालेंगे। आप यहाँ पर चार ब्रेड को मिक्सर में पीस कर इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम ब्रेड क्रम को आलू में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए, मैंने आलू और ब्रेड क्रम को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब स्टफिंग भी थोड़ी ठंडी हो गई है। हम छोटी छोटी बॉल्स बना लेंगे। देखिए, मैंने यहाँ सारे स्टफिंग से बॉल्स बनाकर तैयार कर ली हैं। अब हम हाथों पर थोड़ा ऑयल लगाएँगे और थोड़ा आलू और ब्रेड क्रम वाला मिक्सचर लेंगे। अब इसे हाथों पर फैलाएँगे और बीच में स्टफिंग रखकर इसे अच्छे से कवर कर देंगे। अब इसे हाथों पर दबाते हुए हल्का सा फ्लैट कर देंगे। अब इसी तरह से सारा नाश्ता बनाकर तैयार कर लेंगे। अब हम इन्हें फ्राई करेंगे। ऑयल के गर्म होने के बाद इन्हें ऑयल में छोड़ेंगे और मीडियम फ्लेम पर फ्राई होने देंगे। कुछ देर के बाद इन्हें पलट देंगे। अब हम इन्हें अलटते पलटते मीडियम फ्लेम पर अच्छे से फ्राई कर लेंगे ताकि ये अंदर तक अच्छे से पक जाएँ।
देखिए, अभी अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, इन पर अच्छा सा कलर आ गया है और ऊपर से काफ़ी क्रिस्पी लग रहे हैं। अब इन्हें निकाल लेंगे। अब आप इन्हें गर्मा गर्म अपने पसंद की किसी भी चटनी के साथ खाएं। ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। अब आप मटर की इस रेसिपी को अपने घर पर ज़रूर ट्राई करें।